नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Vinu education point में। दोस्तों आज के इस वीडियो में देखेंगे हम लोग क्लास नंबर 22। कितना देखेंगे? क्लास नंबर 22। और क्लास नंबर 22 में आपका 22वां प्रैक्टिस यहाँ पे हम लोग लगाएंगे, ठीक है। और याद रखना ये मिशन वर्दी बैच 2024 जो आपको दिए हैं, इसके तहत आपका ये 22वां क्लास है, ठीक है। इससे पहले हम लोग 1 से लेकर 21 तक क्लास कर चुके हैं, जिसका भी छूटा हुआ है जाके फटाफट रिविजन कर लीजिए। एक अलग प्लेलिस्ट आपको बना दिए मिशन वर्दी के नाम से, ठीक है। मिशन वर्दी बैच के नाम से एक अलग प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगा, ठीक है। और याद रखना दोस्तों यहाँ पे ये डेली क्लास आपका 8 बजे मॉर्निंग में आता है, ठीक है। और एग्जाम तक में यहाँ पे हम लोग का ओनली टारगेट है 70 प्लस, ओनली वन टारगेट 70 प्लस हम लोगों को करना है एग्जाम तक में, चाहे जितना पढ़ना पड़े, जो जो पढ़ना पड़े, ठीक है। इसीलिए आपको सारा यहाँ पे मेथड को फॉलो करते हुए, सारा पैटर्न को फॉलो करते हुए इस सेट को लाया गया है। और याद रखना इसी पैटर्न के आधारित पे, यानी कि एग्जाम के पैटर्न के आधारित पे आपको जो है 2 बजे भी क्लास करते हैं, 2 बजे लाइव क्लास कराते हैं, जिसमें आपका जो है मेन फोकस रहता है 70 प्लस स्कोर करने पे। यार याद रखना उसमें दोस्तों क्लास में क्या होता है तो जीके हो गया, उसके बाद आपका हिंदी हो गया, साइंस हो गया, करंट अफेयर हो गया, सारा वहाँ पे हम लोग निचोड़ के रूप में देखते हैं पूरा डिटेल्स के साथ। तो सभी लोग 2 बजे वाला क्लास जरूर ज्वाइन करेंगे। और याद रखना ढीला मत पड़िए, ढीला अगर पड़ जाएंगे तो फिर दिक्कत होने वाला है, क्योंकि 2 महीना ओनली समय है, ठीक है। किस तरह से आपका समय बीत रहा है पता भी नहीं चलेगा। 2 महीना है, 2 महीना पूरा अच्छे से मेहनत कीजिए, फिर आपका जो है पूरा सपना पूरा हो जाएगा और आप जो है पूरा लाइफ स्टाइल भी बदल जाएगा। तो 2 महीना मेहनत कीजिए, वर्दी का सपना जरूर पूरा होगा, ठीक है। और 70 प्लस स्कोर भी आएगा, खाली मेहनत करना है, 100% दीजिए, 110% आपका रिजल्ट होगा, ठीक है। ध्यान रखना इस चीज़ को। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना और इस वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर कर देना। और दोस्तों ध्यान रखना, अगर इसका pdf चाहिए तो pdf आपको मिल जाएगा Telegram चैनल पर, Telegram ज्वाइन करके आप pdf भी ले सकते हैं, जिसका लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगता है कॉमेंट करना और इस वीडियो को आप लाइक कर देना। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। चलिए पहला क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे दोस्तों, क्या पूछ रहा है यहाँ पे, कह रहा है कि पंडित जवाहरलाल नेहरू ने किस तिथि को संविधान में उद्देश्य प्रस्ताव, क्या यहाँ पे उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत किया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, ध्यान रखना, ठीक है। ये यहाँ से याद रखना कि उद्देश्य प्रस्ताव किसने प्रस्तुत किया था, तो याद रखेंगे जे एल नेहरू ने। और यहाँ पे पूछ रहा है कि किस तिथि को इन्होंने ये पेश किया था, प्रस्तुत किया था। याद रखना इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, ठीक है, 13 दिसंबर 1946 को। ऑप्शन यहाँ से क्या होगा, बी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहा है, यहाँ पे कर कि भारतीय संविधान में शामिल स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व के सिद्धांत करा है कि किस देश के संविधान से लिया गया। ये तीनों शब्द दोस्तों किस देश के संविधान से लिया है, स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व। याद रखना ये फ्रांस के संविधान से लिया गया। किसके संविधान से, फ्रांस के। ऑप्शन से ए आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहा है, यहाँ पे कह रहा है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में यह निर्दिष्ट किया गया है कि ग्राम पंचायतों का संगठन दोस्तों यहाँ पे करने का कदम उठाया जाएगा। तो आप लोगों को कितना बार बताएं कि ग्राम पंचायत का जो गठन होता है अनुच्छेद 40 के तहत होता है, ठीक है। ऑप्शन से क्या होगा, ए आपका राइट हो जाएगा। और याद रखना जिस समय संविधान लागू हुआ था या बन के तैयार हुआ था उस समय पंचायत शब्द नहीं जोड़ा गया था, ठीक है। इसे जोड़ा गया कब, तो याद रखना 73वां संविधान संशोधन अधिनियम 1992 के तहत 24 अप्रैल उन्नीस में जोड़ा गया, ठीक है। ये भी क्वेश्चन ध्यान रखना पूछा जाता है, इसीलिए 24 अप्रैल को क्या मनाते हैं? पंचायती राज दिवस मनाते हैं, ठीक है, ध्यान रखना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे क्या पूछ रहे करें कि इनमें से भारत की दोस्तों नागरिकता प्राप्त करने की एक शर्त नहीं है। कौन यहाँ पे एक भारत की नागरिकता प्राप्त करने की एक शर्त नहीं है? चार का राइट आंसर यहाँ से क्या होगा? सी हो जाएगा, संपत्ति अधिग्रहण। क्या होगा? संपत्ति ग्रहण यहाँ पे दोस्तों ये शर्तें नहीं रखा गया, ठीक है। ऑप्शन यहाँ से क्या होगा? सी आपका रॉन्ग हो जाएगा, ठीक है। जन्म हो गया, वंश हो गया, देशीकरण, ये सभी से आपका जो है नागरिकता मिल सकता है, ठीक है, ध्यान रखना। नेक्स्ट देखिए क्या पूछ रहे करके भारत के राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाता है? क्या यहाँ पे भारत के राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाता है? याद रखना कौन दिलाता है? तो भारत के मुख्य न्यायाधीश। कौन दिलाता है? भारत के मुख्य न्यायाधीश। ऑप्शन यहाँ से क्या होगा? सी आपका राइट हो जाएगा, ठीक है। और याद रखना दोस्तों राष्ट्रपति पर जो महाभियोग लगाया जाता है, ये क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। याद रखना महाभियोग जो लगता है ये इकसठ अनुच्छेद के तहत लगता है, ठीक है। और याद रखना संसद के किसी भी सदन में ये लगाया जा सकता है महाभियोग राष्ट्रपति पर, यानी कि किसी भी सदन में मतलब लोकसभा या राज्यसभा में, ठीक है, ध्यान रखना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहे हैं कि किसी धन विधेयक के लोकसभा में पारित होने के बाद राज्यपाल के उस विधेयक को अधिकतम कितने दिनों के भीतर लोकसभा को लौटा सकती है? इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर यहाँ से ए होगा, चौदह दिन के भीतर, ठीक है। ऑप्शन यहाँ से क्या होगा? ए आपका राइट हो जाएगा। ये सभी क्वेश्चन आप अच्छे से ध्यान में रखना, क्या कि एग्जाम में ये क्वेश्चन आएगा तो बहुत आपको टफ लगेगा, अभी आप बनाएंगे बहुत ईजी लगेगा, एग्जाम में आएगा तो यही आपको कंफ्यूजन हो जाएगा, तो इसलिए इन सभी क्वेश्चन को अच्छे से माइंड में रखेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे, कह रहे कि भारतीय चुनाव आयोग की स्थापना कब हुआ? तो चुनाव आयोग की यहाँ पे स्थापना पूछ रहा है कब हुआ। राइट आंसर क्या होगा? ये 25 जनवरी 1950। चुनाव आयोग की स्थापना 25 जनवरी 1950, ऑप्शन यहाँ से डी आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। ध्यान रखना निर्वाचन आयोग कितने अनुच्छेद के अंतर्गत है? तो याद रखना 324 अनुच्छेद के अंतर्गत, ठीक है, ध्यान रखना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहा है, कह रहे कि भारतीय संविधान में पहला संशोधन दोस्तों जो किया गया था ये कब किया गया था? पहला संशोधन जो किया गया था याद रखना ये 1951 में, ठीक है। ऑप्शन यहाँ से क्या होगा? बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहा है करके भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? नियंत्रक और महालेखा परीक्षक है ये दोस्तों किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? तो याद रखना इसका राइट आंसर क्या होगा? राष्ट्रपति। कौन नियुक्त करता है? राष्ट्रपति करता है। ऑप्शन यहाँ से सी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहे करके निम्नलिखित में से कौन सा भारत का यहाँ पे संवैधानिक निकाय नहीं, यानी कि एक संवैधानिक निकाय यहाँ पे नहीं है, ठीक है। यहाँ पे देखेंगे कौन एक नहीं है, तो यहाँ पे देखिए दस का जो राइट आंसर होगा ये सी हो जाएगा, केंद्रीय सूचना आयोग एक संवैधानिक निकाय नहीं है, ठीक है। ऑप्शन यहाँ से क्या होगा? सी आपका राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहे हैं, कि आकाश गंगा का आकार है, आकाश गंगा का दोस्तों यहाँ पे आकार बताना है कैसा है। तो आकाश गंगा दोस्तों कैसा आकार का है, तो याद रखना सर्पिलाकार, कैसा है, सर्पिलाकार। ऑप्शन से क्या होगा, सी आपका राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे दोस्तों क्या पूछ रहे हैं, यहाँ पे कह रहे हैं कि एक विषुव या इसी को बोलते हैं इक्विनॉक्स, ठीक है। एग्जाम में कई बार आपको डायरेक्ट इक्विनॉक्स भी पूछ देता है, ठीक है, तो याद रखना एक इक्विनॉक्स में कह रहा है कि एक वर्ष में कितनी बार दोस्तों ये आता है, ठीक है, तो याद रखना ये दो बार आता है। क्या होता है याद रखना, जिस दिन दोस्तों आपका क्या होता है दिन और रात बराबर होता है, इसी दिन आपका क्या होता है दिन और रात बराबर होता है, इसलिए इसको क्या बोलते हैं इक्विनॉक्स बोलते हैं, विषुव बोलते हैं, ठीक है। ये आपका वर्ष में दो बार होता है, ये आपका दिन याद रखना है, ठीक है, इक्कीस मार्च, इक्कीस मार्च इसको आप अच्छे से याद रखना, ठीक है, इक्कीस मार्च और तेईस सितंबर, तेईस सितंबर ये दो दिन आपका क्या है इक्विनॉक्स होता है, दिन और रात बराबर होता है, ठीक है। राइट आंसर यहाँ से क्या होगा, बी आपका करेक्ट हो जाएगा, यानी कि दो बार हो जाएगा। दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना और इस वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर कर देना, ठीक है। और दो महीना समय है, दो महीना पूरा अच्छा से तैयारी कीजिए। और ये मिशन वर्दी बैच, मिशन वर्दी बैच में आज यहाँ पे हम लोग बाईसवां क्लास लगा रहे हैं, ठीक है। इससे पहले हम लोग इक्कीस क्लास कर चुके हैं। जिसने भी रिवीजन नहीं किया है या जिसका सत्तर प्लस स्कोर नहीं आ रहा है, जाके फटाफट रिवीजन कीजिए। और दो बजे वाला क्लास सभी लोग जरूर ज्वाइन करेंगे। दो बजे वाला क्लास में आपका जो है टॉप मोस्ट जीके रहता है, उसमें आपका साइंस करवाते हैं, हिंदी हो गया, करंट अफेयर हो गया, सारा वहां पे आपको जो है एग्जाम के अकॉर्डिंग करवाते हैं, एग्जाम के पैटर्न के अनुसार करवाते हैं, ताकि आप लोगों का सत्तर प्लस स्कोर आ सके, ठीक है। इसीलिए सभी लोग दो बजे जरूर ज्वाइन करेंगे, दो बजे आपका दिन में लाइव क्लास में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या पूछ रहा है, करें कि पृथ्वी को सूर्य की पराबैंगनी किरणें से कौन सुरक्षित करता है। पृथ्वी को सूर्य की पराबैंगनी किरणें से दोस्तों कौन सुरक्षित करता है, तो याद रखना इसका राइट आंसर क्या होगा, ओजोन। कौन करता है ये, ओजोन परत। ऑप्शन से क्या होगा, ए आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है, करें कि भूटान का साम्राज्य डैश हिमालय में स्थित है। भूटान का दोस्तों साम्राज्य जो है हिमालय के किस भाग में स्थित है या सम, आ, बताना है यहाँ पे। तो चौदह का जो राइट आंसर होगा ये पूर्वी, क्या होगा ये पूर्वी हिमालय में दोस्तों आपका जो है भूटान साम्राज्य स्थित है, ठीक है। ऑप्शन से क्या होगा, बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहे हैं, कि भारत का मानक समय ग्रीनविच माध्य समय से कितना आगे है। यहाँ पे ये ध्यान रखना आगे है, ठीक है, कई बार एग्जाम में आगे पीछे में भी कंफ्यूजन होता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, साढ़े पाँच घंटा आगे है, ठीक है। ऑप्शन यहाँ से ए आ, सी आपका राइट होगा, यानी कि साढ़े पाँच घंटा यहाँ से आगे है, ऑप्शन सी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछ रहे हैं, कि लूनी नदी किस पर्वत श्रृंखला से निकलती है। लूनी नदी दोस्तों जो है कहाँ से निकलती है, तो याद रखना ये अरावली से, कहाँ से, अरावली से, ऑप्शन डी हो जाएगा। और एक क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है कि लूनी नदी कहाँ पे विलुप्त हो जाती है, कहाँ पे ये विलुप्त होती है, तो याद रखना ये कच्छ के रण में, कच्छ में दोस्तों जाके ये विलुप्त हो जाती है, जो आपका कहाँ है, गुजरात में, ठीक है, ध्यान रखेंगे। लूनी नदी पश्चिम की ओर बहने वाली नदियों में से भी आता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहे हैं कि डैश भारत का सबसे बड़ा और एशिया का दूसरा सबसे बड़ा मिट्टी का बांध है। क्या यहाँ पे मिट्टी का बांध है, इस बांध का नाम केरल के राजा महाबली के पुत्र पर रखा गया है। इसका नाम क्या है दोस्तों? तो इसका नाम याद रखना बानासुर सागर बांध। क्या होगा? बानासुर सागर बांध। ऑप्शन से क्या होगा? ए आपका राइट हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं ये मिट्टी का बांध है पूर्णतः, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या पूछ रहे हैं कि भारत का कौन सा दोस्तों यहाँ पे जो है राज्य रबड़ का अग्रणी उत्पादक है? रबड़ उत्पादन में पहला राज्य कौन सा है? तो केरल। ऑप्शन यहाँ से क्या होगा? ए आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहे हैं कि भारत में पाषाणकालीन शिला चित्रकारी, क्या यहाँ पे शिला चित्रकारी कहाँ दोस्तों पाई जाती है? ये कहाँ पाई जाती है? तो याद रखना इसका राइट आंसर क्या होगा? भीमबेटका में। क्या हो जाएगा? भीमबेटका। ऑप्शन से बी आपका राइट हो जाएगा। भीमबेटका कहाँ है? तो याद रखना मध्य प्रदेश में। कहाँ है ये? मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहे हैं कि जातक कथाएं डैश से संबंधित है। देखिए ये सभी क्वेश्चन आपको बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है। ये क्वेश्चन आप अभी आपको लग रहा है बहुत ईजी है, लेकिन यही एग्जाम में आ जाएगा तो जैन धर्म, बौद्ध धर्म, हिंदू धर्म करते करते आप लोग कंफ्यूज कर जाएंगे, ठीक है। तो इस सभी क्वेश्चन को आप अच्छे से माइंड में बना के रखना, क्योंकि आपका पचास क्वेश्चन जो ईजी पूछा जाएगा इसी में आपका इसका गिनती आएगा, और ईजी क्वेश्चन में आप गलत करेंगे तो बहुत पीछे चले जाएंगे, ठीक है। तो जातक कथाएं किससे संबंधित है? तो याद रखना बौद्ध धर्म से। राइट आंसर ऑप्शन यहाँ से क्या होगा? बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहे करके किस मूल भारतीय राजवंश ने अपने शासकों के चित्र के सिक्के जारी किया था, ठीक है। देखिए अपने शासकों के चित्र वाले सिक्का जारी किया था कौन सा राजवंश? याद रखना इसका राइट आंसर क्या होगा? सातवाहन। क्या होगा ये? सातवाहन वंश। ऑप्शन यहाँ से क्या होगा? सी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहे करके प्राचीन संस्कृत ग्रंथ अष्टाध्यायी, यहाँ पे अष्टाध्यायी के लेखक कौन है? अष्टाध्यायी के लेखक यहाँ पे कौन हो जाएगा? तो याद रखना पाणिनि। कौन होगा ये? पाणिनि हो जाएगा। ऑप्शन यहाँ से बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहे करके मोहम्मद गोरी की सेना और पृथ्वीराज चौहान, क्या पे मोहम्मद गोरी की सेना और पृथ्वीराज चौहान के बीच दो बार युद्ध हुआ, ठीक है, जिसमें दोस्तों डैश की दूसरी लड़ाई में पृथ्वीराज चौहान हार गए और उसका साम्राज्य पर दोस्तों जो है राज्य पर कब्जा कर लिया मोहम्मद गोरी ने। तो याद रखना दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा? डी हो जाएगा। तराइन का दोस्तों दूसरी युद्ध में क्या हुआ था? तो पृथ्वीराज चौहान हार गए थे, पहले युद्ध में जीत गए थे और दूसरी युद्ध में ये जाके हार गए। राइट आंसर यहाँ से डी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहे करके भारतीय इस्लामी शिल्पकला जो कुतुब मीनार एवं अलाई दरवाजा जैसे स्मारकों में दृष्टिगोचर है, भारत के किस युग से संबंधित है? तो सभी को पता है ये किस युग से हो जाएगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दिल्ली सल्तनत से, ठीक है, दिल्ली सल्तनत से। ऑप्शन से बी आपका राइट हो जाएगा। अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा ये अलाई दरवाजा का निर्माण करवाया गया था, ठीक है, ध्यान रखना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे दोस्तों क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे करके कन्नौज की लड़ाई में शेरशाह सूरी द्वारा हुमायूं को कब पराजित किया था, ठीक है। यहाँ पे कन्नौज का लड़ाई याद रखना, कन्नौज का युद्ध जो हुआ था ये शेरशाह सूरी और हुमायूं के बीच ये कब हुआ था, याद रखना 1540 में। ऑप्शन यहाँ से क्या होगा? बी आपका करेक्ट हो जाएगा, जिसमें आपको क्या किया था, शेरशाह सूरी ने हुमायूं को हरा दिया था, ठीक है। और याद रखना ये जो शेरशाह सूरी है इसका जो मृत्यु पूछे किस युद्ध के दौरान हुआ था, तो याद रखना कलिंजर, कलिंजर युद्ध हुआ था आपका 1545 में। इसी युद्ध के दौरान दोस्तों जो है शेरशाह सूरी मारा गया था, ठीक है, ध्यान रखना।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहे हैं करके बाबर की आत्मकथा है आपका बाबरनामा, क्या पे बाबरनामा किस भाषा में लिखी गई है? तो बाबरनामा याद रखना किस भाषा में, तो तुर्की भाषा में, ठीक है, ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहे करके जब फ्रांसीसी नेतृत्व में फ्रांस ने डैश पर कब्जा किया, यानी कि किस पे कब्जा कर लिया था कि तब पहला कर्नाटक युद्ध लड़ा गया था, ठीक है, यानी कि फ्रांसीसी कौन से दोस्तों जगह पर कब्जा कर लिया था कि पहला कर्नाटक युद्ध लड़ना पड़ा था या लड़ना लड़ाई हुआ था, याद रखना मद्रास पे, ठीक है, ऑप्शन यहाँ से क्या होगा, ए आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहे हैं कि सिपाही विद्रोह, क्या यहाँ पे सिपाही विद्रोह के दौरान भारत का गवर्नर जनरल कौन था? सिपाही विद्रोह कब हुआ था? अठारह सौ सत्तावन में, ठीक है, इसी को बोलते हैं अठारह सौ सत्तावन की क्रांति भी, ठीक है। तो याद रखना इस समय पूछ रहा है कि भारत का गवर्नर कौन था, तो भारत का गवर्नर जनरल कौन था, तो याद रखना कैनिंग, ऑप्शन डी यहाँ से करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। सिपाही विद्रोह की शुरुआत याद रखना दस मई को होता है, कब होता है? दस मई को होता है मेरठ से, कहाँ से? मेरठ से, ठीक है। इसका चिन्ह पूछे तो याद रखना कमल और रोटी को। नेक्स्ट देखेंगे क्या पूछ रहा है करके दिल्ली दरबार 1911 के दौरान दिल्ली का दिल्ली की आधारशिला इनमें से किसने रखी थी? तो दिल्ली का दोस्तों आधारशिला, ये भी क्वेश्चन आपका पूछा था, ठीक है, कंफ्यूजन होता है, याद रखना। जॉर्ज पंचम, किसने रखा था? जॉर्ज पंचम ने। ऑप्शन से क्या होगा, सी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहे हैं कि सहायक गठबंधन, क्या पे सहायक गठबंधन सत्रह सौ अंठानवे में डैश द्वारा तैयार किया गया एक दोस्तों जो है गैर हस्तक्षेप नीति थी। तो ये दोस्तों सहायक गठबंधन किसने तैयार किया था, तो याद रखना ये वेलेजली, क्या होगा ये वेलेजली, ऑप्शन यहाँ से सी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहा है कि उच्च उत्पादन हेतु कच्चा माल और नकदी कर कि किसके अंतर्गत वर्गीकृत किए जाते हैं। कच्चा माल और नकदी दोस्तों यहाँ पे जो है किसके अंतर्गत ये दोस्तों वर्गीकृत किया गया है, याद रखना ये कार्यशील पूंजी, क्या होगा ये कार्यशील पूंजी, ऑप्शन यहाँ से बी आपका करेक्ट हो जाएगा। इसी के अंतर्गत आपका कच्चा माल और नकदी नकदी को वर्गीकृत किया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहा है करके पहली पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य भारत में कृषि की स्थिति में सुधार करना था, ठीक है। इस वर्ष दोस्तों ये शुरू हुआ था, यानी कि पहली पंचवर्षीय योजना की शुरुआत पूछ रहा है और कितना बार आपको क्लास में ये करवाए हैं। पहली पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल इक्यावन से क्या होता है, छप्पन होता है, इक्यावन से छप्पन होता है। दूसरी का कितना होता है, छप्पन से आपका इकसठ हो जाए, और तीसरी का आपको याद रखना है इकसठ से क्या होता है आपका छियासठ होता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए पहली का पूछा, देखिए उन्नीस सौ इक्यावन में ये शुरू होता है। राइट आंसर यहाँ से क्या होगा, डी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहा है, कि निम्नलिखित में से कौन जो है भारत सरकार की मौद्रिक नीति तैयार करता है। भारत सरकार की मौद्रिक नीति तैयार करने का दोस्तों जो किसके पास अधिकार है इसका, तो याद रखना ये आरबीआई, यानी कि आरबीआई तैयार करता है भारत की मौद्रिक नीति को। राइट आंसर क्या होगा, बी आपका करेक्ट होगा, यानी कि आरबीआई का गवर्नर, ठीक है, अभी कौन है, शक्तिकांत दास, ठीक है, ध्यान रखना।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहे हैं, भारत में कर कि राज्य सरकार द्वारा डैश कर लगाया जाता है। तो भारत में राज्य सरकार के द्वारा कौन सा कर लगाया जाता है? तो याद रखना शराब पर उत्पादन कर, उत्पादन शुल्क हो जाएगा। ऑप्शन से क्या होगा, ए आपका करेक्ट हो जाएगा, यानी कि शराब पर उत्पादन शुल्क जो है कौन लगाता है? तो राज्य सरकार। बाकी यहाँ पे सीमा शुल्क, पूंजीगत लाभ और निगम, ये सभी केंद्र सरकार का कर है, ठीक है, ध्यान रखना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहे हैं कि वित्तीय क्षेत्र में एफसीसीबी का पूर्ण रूप क्या होता है? एफसीसीबी का पूर्ण रूप आप लोगों को बताना है क्या होता है। इसका राइट आंसर क्या होगा, सी हो जाएगा, फॉरेन करेंसी कन्वर्टेबल बॉन्ड। क्या होता है? फॉरेन करेंसी और यहाँ पे कन्वर्टिबल बॉन्ड, ठीक है, ऑप्शन यहाँ से सी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहे हैं कि ऑपरेशन ग्रीन्स, क्या यहाँ पे ऑपरेशन ग्रीन्स एक सरकारी योजना है, इसका उद्देश्य क्या है? इसका जो मेन उद्देश्य है दोस्तों याद रखना है, इसका मेन उद्देश्य डी हो जाएगा, ठीक है। टमाटर हो गया, प्याज, आलू, यानी कि टीओपी। देखिए ये तीन फसल आपको लिया है, टीओपी मतलब टमाटो, ऑनियन और पोटैटो, ठीक है, कि फसलों की आपूर्ति में स्थिरता लाना। राइट आंसर डी हो जाएगा। ये आपका जो ऑपरेशन ग्रीन्स का ये सरकारी योजना है, इसका मेन उद्देश्य है इसी तीनों फसल को जो है अप, जो आपूर्ति हो रहा है उस पर स्थिरता लाना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहे हैं कि स्वच्छ विकास, क्या यहाँ पे स्वच्छ विकास तंत्र कार्यक्रम का उपयोग करें कि डैश को कम करने के लिए किया जाता है। स्वच्छ विकास तंत्र कार्यक्रम याद रखना, इसका राइट आंसर क्या होगा, ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन, ठीक है, ऑप्शन यहाँ से डी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहे हैं कि कर्नाटक का कांबला त्योहार, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन रहेगा, इसको ध्यान रखना। कांबला त्योहार किससे संबंधित है? कर्नाटक का कामला त्योहार दोस्तों याद रखना किससे है, तो इसका राइट आंसर भैंस की दौड़, किससे? भैंसों की दौड़ से, ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है। एक आपका जो और इसी तरह से त्योहार मनाया जाता है तमिलनाडु में, जल्लीकट्टू। तो जल्लीकट्टू याद रखना तमिलनाडु में मनाया जाता है, जिसमें आपको साढ़ों की लड़ाई होती है। किसका होता है? सांड की लड़ाई, ठीक है। तो कामला त्योहार कर्नाटक में भैंस की लड़ाई याद रखना, जल्लीकट्टू तमिलनाडु याद रखना, भैंस यहाँ से जल्लीकट्टू आपका सांड की लड़ाई से, ठीक है, ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहे हैं, गिद्दा। क्या यहाँ पे गिद्दा करे कि किस राज्य का लोक नृत्य है? तो गिद्दा दोस्तों याद रखना ये पंजाब का, कहाँ का हो जाएगा? पंजाब, ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहे हैं, पंडित जसराज, पंडित जसराज किस क्षेत्र से विख्यात है? ठीक है, पंडित जसराज दोस्तों याद रखना है किस क्षेत्र में विख्यात है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा, यहाँ से सी हो जाएगा, शास्त्रीय संगीतकार है। क्या है ये? शास्त्रीय संगीतकार, ऑप्शन यहाँ से सी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहे हैं कि लाइफ ऑन my term, क्या यहाँ पे लाइफ ऑन my term आत्मकथा ये किसकी है? ये किसकी आत्मकथा है? तो याद रखना शरद पवार का। क्या होगा ये? शरद पवार का, ऑप्शन यहाँ से ए आपका राइट हो जाएगा, ठीक है। पुस्तक लेखक से संबंधित भी क्वेश्चन दोस्तों पूछा जाता है एग्जाम में, कम से कम आपका 3 से 4 क्वेश्चन यहाँ से भी पूछा जाता है, ठीक है, तो अच्छे से यहाँ पे कवर करेंगे।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे करके अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस हर वर्ष कर है कि डैश मार्च को मनाया जाता है। तो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? तो याद रखना ये 8 मार्च को। ऑप्शन क्या होगा? सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहा है, कैलाश सत्यार्थी डैश के संस्थापक है। यहाँ पे कैलाश सत्यार्थी किसका दोस्तों यहाँ पे संस्थापक है, जिसे याद रखना नोबेल पुरस्कार भी मिला है, ठीक है। तो इसको याद रखना है, इसका राइट आंसर क्या होगा? ई हो जाएगा, बचपन बचाओ आंदोलन के लिए, ठीक है, बचपन बचाओ आंदोलन के लिए ऑप्शन ई हो जाएगा, ठीक है। और इसी के साथ आपको किसको मिला था? तो मलाला यूसुफजई को मिला था, जो पाकिस्तान के थी, ठीक है, ध्यान रखना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे देखेंगे दोस्तों क्या पूछ रहा है यहाँ पे करके यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ है। देखिए कितना बार ये क्वेश्चन आपको बताएं, यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ हो जाएगा? तो याद रखना ये पेरिस में हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन डी हो जाएगा। और कंफ्यूजन किस में होता है याद रखना, यूनेस्को और यूनिसेफ, ये दोनों क्वेश्चन दे देगा तो कंफ्यूजन होता है ज़्यादातर, ठीक है। तो यूनिसेफ याद रखना ये न्यूयॉर्क है, यूनिसेफ का मुख्यालय पूछे तो न्यूयॉर्क हो जाएगा, ठीक है। यूनेस्को का मुख्यालय पूछे तो पेरिस हो जाएगा, ठीक है। यूनेस्को की स्थापना दोस्तों याद रखना 1945 ईस्वी में हुआ था, ठीक है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहा है यहाँ पे कह रहा है कि भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम का जनक किसे कहा जाता है। देखिए अंतरिक्ष कार्यक्रम है, ठीक है, तो याद रखना विक्रम साराभाई को कहा जाता है, ठीक है, ऑप्शन यहाँ से बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहे हैं करके निम्नलिखित में से कौन यहाँ पे जमीन से हवा में मार करने वाली मिसाइल है। ये भी आपका कंफ्यूजन क्वेश्चन है, जमीन से हवा में मार करने वाली मिसाइल यहाँ पे कौन सी है? याद रखना त्रिशूल, क्या होगा? त्रिशूल हो जाएगा। ऑप्शन यहाँ से क्या होगा? बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे करके कंप्यूटर के संदर्भ में वेट वेयर, क्या यहाँ पे वेट वेयर का क्या होता है? तो वेट वेयर दोस्तों याद रखना क्या होता है, तो ये आपका मानव मस्तिष्क, क्या होगा? ये मानव मस्तिष्क होता है। ऑप्शन यहाँ से सी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहे हैं कि यहाँ पे कि एक पेटाबाइट, यहाँ पे एक पेटाबाइट बराबर दस सौ चौबीस डैश होता है, तो दस सौ चौबीस आपका टेराबाइट, क्या होगा ये टेराबाइट, ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहे हैं कि कौन सा एक लॉजिक गेट नहीं है, लॉजिक गेट यहाँ पे दोस्तों जो है नहीं है, चुनेंगे, ठीक है। तो आपका क्या होगा यहाँ से डी हो जाएगा, सभी लॉजिक गेट्स है यहाँ पे, यानी कि आपका तीनों प्रकार है आपका लॉजिक गेट का ही है, एंड और और नट, ठीक है, एंड और नट, ऑप्शन यहाँ से डी आपका करेक्ट रहेगा, ठीक है, ध्यान रखना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहा है, यू एन डी पी, क्या यहाँ पे यू डी पी है, यू एन डी पी नहीं, यू डी पी क्या है? तो यू डी पी दोस्तों याद रखना आपका क्या हो जाएगा, तो आपका बी हो जाएगा, ठीक है, कनेक्शन रहित प्रोटोकॉल, ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहा है यहाँ पे कर कि दाब मापने के लिए एसआई इकाई का क्या होता है, दाब मापने की एसआई इकाई क्या होता है, तो याद रखना पास्कल, ऑप्शन यहाँ से क्या होगा बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहा है करके बहुत उच्च तापमान को मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है। बहुत ज़्यादा तापमान है उसे मापने के लिए उसमें जो प्रयोग किया जाता है किसका, तो याद रखना पायरोमीटर का, ऑप्शन यहाँ से डी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहा है करके निम्नलिखित में से भौतिक मात्राओं में से कौन सी एक यहाँ पे अदिश राशि, क्या यहाँ पे अदिश राशि आपसे पूछ रहा है, अदिश राशि यहाँ पे क्या हो जाएगा, यंग, यंग का मापांक, यंग मापांक आपका यहाँ पे क्या है अदिश राशि, ऑप्शन यहाँ से सी आपका राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहे हैं, यहाँ पे कह रहे कि एक तोप का गोला दागा गया, ठीक है, एक तोप का गोला दागा गया यानी कि छोड़ा गया, तो इस गोले की गति डैश का उदाहरण होगा। तो ये गोले का जो गति होता है दोस्तों याद रखना किसका ये उदाहरण होता है, तो ये आपका प्रक्षेप गति का, किसका हो जाएगा, प्रक्षेप गति, ऑप्शन से बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे कर कि टीवी रिमोट कंट्रोल, क्या यहाँ पे टीवी रिमोट कंट्रोल, दोस्तों सारा क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ध्यानपूर्वक क्वेश्चन को याद रखना। दो महीना है, दो महीना अच्छे से तैयारी कीजिए, ध्यानपूर्वक तैयारी कीजिए, मेहनत कीजिए, भर्ती का सपना जरूर पूरा होगा, ठीक है। और पूरा करके हम लोग यहाँ पे रहेंगे, इसीलिए आपका दोनों बैच दे रहे हैं, ठीक है। और आपको जो है याद रखना, जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन दे रहे हैं उसको भी सभी लोगों को लगाना है, उससे भी आपको बहुत सारा आइडिया का पता चलेगा। और आप लोगों को ये भी देखना है कि सर जो पढ़ा रहे हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में आया है कि नहीं आया है, ठीक है, ध्यान रखना इसको। इसीलिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि आपको पैटर्न का भी पता चलता है और क्वेश्चन का आइडिया पता चलता है कि क्या पूछ सकता है, इससे आपको ज़्यादा याद होगा, ज़्यादा दिमाग में आपको अटैक करेगा क्वेश्चन सब, ठीक है, ध्यान रखना इस चीज़ को। देखिए टीवी रिमोट कंट्रोल के सिद्धांत पर कार्य करता है, ये डैश के सिद्धांत पर ये कार्य करता है, याद रखना इसका राइट आंसर क्या होगा, तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा, इंफ्रारेड तरंग। क्या होगा ये, इंफ्रारेड तरंग, ऑप्शन यहाँ से डी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहा है, यहाँ पे कह रहे कि निम्नलिखित में से सबसे अधिक परमाणु द्रव्यमान वाला तत्व कौन सा है। सबसे अधिक परमाणु द्रव्यमान वाला तत्व याद रखना कैल्शियम, क्या होगा ये, कैल्शियम हो जाएगा, ऑप्शन यहाँ से ए आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहा है, करके उस अम्ल की पहचान करे जो पाचन में मदद करता है, यानी कि उस अम्ल का एक पहचान करना है जो पाचन में मदद करता है। तो पाचन में दोस्तों कौन मदद करेगा, ये हाइड्रोक्लोरिक अम्ल मदद करता है, यानी कि एच सी एल, ठीक है। ऑप्शन से क्या होगा, आ, सी आपका करेक्ट रहेगा, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखेंगे इसको। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहा है, यहाँ पे कह रहे कि निम्नलिखित में से कौन यहाँ पे आयन जल की कठोरता के लिए जिम्मेदार है। जल की कठोरता के लिए यहाँ पे कौन जिम्मेदार होता है, तो याद रखना कैल्शियम और मैग्नीशियम के आयन, ठीक है। ऑप्शन यहाँ से क्या होगा, बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछ रहा है, कह रहे कि निम्नलिखित में से कौन यहाँ पे सबसे कठोर है, तो सबसे कठोर पदार्थ जो होता है दोस्तों ये हीरा होता है। क्या होता है, हीरा होता है। ऑप्शन यहाँ से क्या होगा, बी आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहा है, यहाँ पे कह रहे कि निम्नलिखित में से कौन सी कोशिकाएं दोस्तों यहाँ पे है, कोशिकीय संरचनाएं हैं जो प्रोटीन संश्लेषण के लिए उत्तरदायी होता है। तो कौन सी कोशिका दोस्तों प्रोटीन संश्लेषण के लिए उत्तरदायी होता है, तो याद रखना ये राइबोसोम, क्या होगा, राइबोसोम, ऑप्शन से डी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहे हैं, करके ग्रेगर मेंडल का अनुवांशिकी का मूल नियम दोस्तों जो है किस सब्जी के दोस्तों द्वारा वो सिद्ध किया था या कार्य पर आधारित है, तो याद रखना ये मटर के पौधा, किस पर किया था ये मटर के पौधा पे, ऑप्शन ए यहाँ से राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहे हैं, यहाँ पे करके निम्नलिखित में से कौन सी दुनिया की सबसे तेज दौड़ने वाली चींटी है। सबसे तेज दौड़ने वाली चींटी यहाँ पे पूछ रहा है, तो याद रखना ये क्या होगा, सहारन सिल्वर चींटी, क्या होगा, सहारन सिल्वर चींटी, ऑप्शन यहाँ से सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहा है, रक्त में आरबीसी के बढ़ने में कौन सी दोस्तों यहाँ पे स्थिति बन सकती है। अगर आरबी आरबीसी दोस्तों बढ़ जाता है तो आरबीसी जब दोस्तों बढ़ जाता है रक्त में तो क्या होगा, तो याद रखना दोस्तों ये यहाँ से जगह पॉलीसाइथेमिया हो जाता है उसे, ठीक है, ऑप्शन यहाँ से सी आपका करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहे हैं, करके खाद्य श्रृंखला के किस स्तर में यहाँ पे करे कि मिलीपीड, यहाँ पे millipede, spring tail, wood lice, I mean गोबर मक्खियाँ और दोस्तों घोंघा शामिल होते हैं जो मृत एवं सड़ने वाले पादपों, पादपों या जंतुओं से पोषण करते हैं। तो इसका राइट आंसर यहाँ से ए हो जाएगा, ये यहाँ से हो जाएगा आपका अपर दहारी, अपर दहारी ये कहलाता है। ऑप्शन यहाँ से क्या होगा, बी हो, ए आपका राइट हो जाएगा, अपर दहारी, ऑप्शन यहाँ से ए आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहे हैं, करंट है, करंट को भी आप लोगों को कवर करना है और करंट आपका जो है मंथली करंट आप लोगों को करवा देंगे ताकि कम समय में आप लोगों को ज़्यादा तैयारी हो सके, ज़्यादा आप कवर कर सके, ठीक है। मंथली करंट आपका करवा देंगे एक साल का, यानी कि महीना महीना का हम लोग चलेंगे, जुलाई का देखेंगे, अगस्त का, सितंबर का, इसी तरह से हम लोग एक महीना का पूरा देखेंगे एक ही वीडियो में, ठीक है। इससे आप लोगों को कम समय में करंट भी कवर हो जाएगा और ये आपको करवा देंगे बहुत ही जल्द, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या पूछ रहे हैं, कर कि अप्रैल 2023 में संयुक्त राज्य अमेरिका के राज्य यहाँ पे है एक पेंसिल्वेनिया, ठीक है, पेंसिल्वेनिया है, किस भारतीय त्योहार को राष्ट्रीय अवकाश के रूप में घोषित किया है, ठीक है। तो भारत का वहाँ पे त्योहार मनाया जाता है, इसका मतलब इसका राइट आंसर क्या होगा, दीपावली, ठीक है। ऑप्शन से क्या होगा, बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहा है, अप्रैल 2023 में जारी संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष की state of world population report के अनुसार भारत की जनसंख्या कितनी है। State of world population report है, ठीक है, ये सभी आप ध्यान रखना क्योंकि जनगणना तो हुआ नहीं है, एग्जैक्ट पता चलेगा तो यहीं से आपको पता चलेगा, ठीक है। छियासठ का जो राइट आंसर आपका ए हो जाएगा, एक सौ बयालीस पॉइंट छियासी करोड़, ठीक है। ऑप्शन से क्या होगा, ए आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे क्या पूछ रहा है, यहाँ पे कह रहे कि अप्रैल 2023 में नाटो का दोस्त यहाँ पे इकतीसवां सदस्य देश कौन बना है। ये सभी क्वेश्चन आपका वीवीआई में रहेगा, ठीक है, करंट आपको ये सभी में वीवीआई रहेगा। नाटो का इकतीसवां सदस्य देश कौन सा बना है, याद रखना ये फिनलैंड। ऑप्शन से क्या होगा, बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहे हैं, यहाँ पे कह रहे कि मार्च 2023 में जारी वैश्विक आतंकवाद सूचकांक, आतंकवाद सूचकांक में भारत का कौन सा स्थान, देखिए ये आपका 2023 का है, ठीक है, याद रखेंगे इसका राइट आंसर सी हो जाएगा तेरहवां, ऑप्शन यहाँ से सी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहे हैं, यहाँ पे कह रहे हैं कि वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2023 में भारत को कौन सा स्थान मिला है, तो 2023 के अनुसार भारत का जो स्थान है दोस्तों याद रखना ये बी हो जाएगा 126वीं, ऑप्शन क्या होगा यहाँ से बी आपका करेक्ट हो जाएगा। ये भी आपका दोस्तों याद रखना एक ट्रेंडिंग टॉपिक है, टॉप मोस्ट आपका जो ये टॉपिक रहने वाला है, ठीक है। इसका एक आपका अलग से क्लास आपको करवा देंगे इंडेक्स वाला, ठीक है, सारा आपको करंट रूप में करवा देंगे जिसमें आपका जो है 1 से लेकर थर्ड तक देश देखेंगे, उसके बाद अंतिम देश भी देखेंगे और ये जारी कौन करता है ये भी हम लोग देखेंगे एक ही वीडियो में, वो भी आपको पूरा खत्म कर देंगे, ठीक है। पूरा विधि विधान सिलेबस के साथ हम लोग यहाँ पे चल रहे हैं, अच्छे से पूरा कोर्स को अगर खत्म करेंगे तो हंड्रेड परसेंट सत्तर प्लस स्कोर भी आएगा और रिजल्ट भी होगा, ठीक है, सपना भी पूरा होगा वर्दी का, और करेंगे हम लोग ये, ठीक है। आप जब तक करेंगे नहीं हम आपको छोड़ेंगे भी नहीं, ये भी ध्यान रखना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहा है, यहाँ पे करें कि फरवरी 2023 में जारी अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक में भारत का कौन सा स्थान है, तो 2023 के अनुसार यहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा में सूचकांक में भारत का जो स्थान है याद रखना ये बयालीसवां, ऑप्शन यहाँ से ए आपका करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहा है, यहाँ पे दोस्तों जो आपको रीजनिंग है, ठीक है, देखिए रीजनिंग को अच्छे से बनाना है, आप लोगों को बताया है पहले भी कि जाते ही जाते ही दोस्तों क्या करना, ए से लेके एम तक और एन से लेके जेड तक। क्यों, कैसे लिखना है, देखिए यहाँ पे ए से लेके अगर एम तक लिखेंगे और इधर से अगर एन करेंगे, इधर जेड करेंगे तो आपको उल्टा भी यहाँ पे पता चलेगा, उल्टा पता चल गया। और नंबरिंग जब करेंगे, एक इधर छब्बीस, इधर आपका यहाँ से तेरह और इधर आपका अगर चौदह, देखिए उल्टा भी पता चल रहा है, नंबर का भी और यहाँ पे लेटर का भी, तो आपको सुविधा होगा बनाने में, ठीक है। जाते ही लिख देंगे तो टाइम बचत होगा। इकहत्तर का यहाँ से अगर बनाएंगे दोस्तों तो यहाँ पे अगर ए बी सी डी लिख के अगर बनाएंगे, याद है तो कोई बात नहीं है, लिख के बनाएंगे तो आपको राइट आंसर यहाँ से आपको डिफरेंस छांटना है, किसमें आपको डिफरेंट है, तो ठीक है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर इकहत्तर का निकल जाएगा, ये सी निकल जाएगा। क्यों, क्यों देखिए इसमें और इसमें दोस्तों आपका माइनस चार हो रहा है, ठीक है, और ये सभी में आपका माइनस तीन ही हो रहा है, इधर भी आपका माइनस तीन ही हो रहा है, ठीक है, इधर भी आपका माइनस तीन ही हो रहा है, ठीक है, तो इसलिए आपका सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे देखिए क्या पूछा, सरलीकरण यहाँ पे करना है, ठीक है। इस टाइप के सवाल में आप लोग ज़्यादा टाइम वेस्ट किए बगैर डायरेक्ट मान पुट करना बहुत ही आसान है, एक मिनट के अंदर ये सवाल आपको बना लेंगे, चारों सॉल्यूशन कर लेंगे। तो आप लोग जाते ही मान पुट कर देना फटाफट, सोचना ही नहीं है क्या बनाना है कैसे बनाना है, ठीक है। देखिए यहाँ पे अगर दोस्तों मान रखेंगे यहाँ पे तो आपको डी रखना है, डी यहाँ पे रखेंगे तो डायरेक्ट आपको आंसर निकल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आपको यहाँ पे गुना हो जाएगा, इधर आपका क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा, इधर आपका यहाँ से माइनस हो जाएगा, ठीक है। तो आप कीजिए तीस चौके एक सौ बीस, एक सौ बीस यहाँ पे अगर दो जोड़ेंगे तो कितना होगा एक सौ बाईस, एक सौ बाईस में से एक गया तो एक सौ इक्कीस हो गया बराबर, ये आपका इधर बराबर हो गया तो एक सौ इक्कीस बराबर यहाँ पे एक सौ इक्कीस, राइट आंसर आपका डी यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहा है, ये भी सवाल आप अच्छे से याद रखना, तीसरे स्थान पे कौन सा आएगा। देखिए आपको लेटर के अनुसार यहाँ पे सजाना पड़ता है, तो सब में आपका एस है, सब में एस है और एस ई भी दोनों सब में है, सब में ई भी है। अब देखिए आर देखिए सब में है, आर भी आपका देखिए जो आपका पहला जो फेज है आर भी आपका सब में है, क्या है आर भी आपका सब में है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जो जाएंगे आगे तो देखिए ई पहले आता है, ई जो पहले आएगा तो आपका यहाँ से क्या हो जाएगा तीन आपका पहले स्थान पर आ जाएगा, ठीक है। ये आपका छंट भी गया, अब दूसरा बार जो गिनेंगे इसको नहीं गिनेंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे इधर अगर जाएंगे तो आपको देखिए ई है, इधर आपका आई है, आई आपका जो है इधर तीन गो में है, आई के बाद फिर छांटना है, देखिए ए आता है पहले, तो ए वाला आपका यानी कि चार आ गया, ठीक है। ये भी आपका यहाँ से छट गया, इधर आप लिख दीजिए दूसरे स्थान पे चार आ गया। तीसरा स्थान पे देखेंगे, अब देखिए ये भी आपका छट गया, आई आपका इधर है, इधर आपका डबल आर है, यहाँ पे डबल आर है तो आपको सीधा कंफर्म कर रहा है कि आपका अभी नहीं होगा, ये यही दोनों आपका होना है, यही दोनों में आप देख लीजिए आपका यहाँ से आई वाला हट गया तो आपका ई वाला यानी कि एक बच रहा है, एक आपका ये तीसरे स्थान पे हो जाएगा, ठीक है। यानी कि राइट आंसर आपका सीरीज होगा, सीरीज आप देख लीजिए किस में है तो आपका यहाँ से ए में, ए यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे यहाँ पे क्या पूछ रहा है, देखिए संबंध स्थापित करना है, ठीक है। इसका संबंध अगर करेंगे तो कैसे करेंगे, देखिए इन दोनों को जोड़िए, इन दोनों को जोड़ेंगे तो अठारह होगा और गुना कीजिए इन दोनों को घटा के, तो ग्यारह में से सात किया तो कितना बचा यहाँ पे चार, अठारह चौके कितना हो गया बहत्तर। सेम आपको करके देखना है, नीचे में अगर फॉलो करेगा तो ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जोड़िए तेरह हो गया, और इधर देखिए घटाएंगे तो आपका कितना हो जाएगा तीन, तेरह तिया उनचालीस, बिल्कुल आपका ये आपका सही पैटर्न पे जा रहा है। इसी प्रकार से यहाँ पे आपको लोगों को आंसर भी निकालना है, ठीक है। अगर यहाँ पे आंसर पे जाएंगे तो आपको यहाँ से सी निकल जाएगा। यहाँ पे देखिए अगर जोड़ेंगे तो ग्यारह हो गया, घटाएंगे तो आपको यहाँ से सात में से तीन चार गया, तीन बचा, ग्यारह तिया तैंतीस। राइट आंसर यहाँ से आपका बिल्कुल सी आपका फॉलो हो रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे देखेंगे क्या पूछ रहा है। यहाँ पे देखिए इस सवाल को अच्छे से देखना है, ठीक है। देखिए यहाँ से ध्यान से, सभी जेड एक्स है, सभी जेड एक्स है, ये आपका पूरा मान लेते एक्स है, ठीक है। ये आपका क्या है, एक्स है, इसमें आपका जेड एक खाका है, यानी कि ये सभी जेड आपका एक्स हो गया, हो गया ना। अब देखिए दूसरा कर है कि सभी जी एक्स है, सभी जी भी आपको एक खाका अलग बना दिया, इसमें आपका सभी जी एक्स है। अब यहाँ से आपको यहाँ पे निष्कर्ष दिया है, अब निकालना है। अब देखिए कुछ जी जेड है, कुछ जी जेड है, कभी हो सकता है गलत है ये, बिल्कुल आपको यहाँ से ये गलत हो जाएगा। अब देखिए सभी एक्स जी है, सभी एक्स यहाँ पे तो जी नहीं है, सभी जी एक्स पूछता, सभी जी अगर एक्स होता तो ये सही है, लेकिन सभी एक्स तो जी नहीं है, इसमें जेड भी है और खाली भी है कुछ, तो यहाँ से ये भी आपका नहीं होगा, ठीक है। कुछ जेड एक्स है, कुछ जेड एक्स है, बिल्कुल गलत है, क्योंकि यहाँ पे ऊपरी में कह दिया कि सभी जेड क्या है, एक्स है, ये भी आपका गलत हो जाएगा, यानी कि कोई भी यहाँ पे फॉलो नहीं कर रहा है। इसका राइट आंसर आपको निकल जाएगा क्या, तो डी निकल जाएगा, ठीक है, कोई भी निष्कर्ष अनुसरण नहीं करता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे देखेंगे क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे। देखिए डायरेक्ट आप लोगों को 90 माइनस थीटा पे यहाँ पे दे भी दिया है, हिंट के लिए एक तरह से दे दिया है। तो यहाँ पे अगर कॉस 20 है, कॉस 20 अगर नीचे में भी अगर हम लोग लिखेंगे यहाँ पे साइन 90 माइनस ट्वेंटी लिखेंगे तो इसको हम लोग कितना लिख सकते हैं, कॉस 20 बट्टे आपका ये भी आपका साइन 90 माइनस यहाँ पे क्या हो जाएगा, कॉस थीटा आ जाएगा, यानी कि कॉस 20 हो जाएगा। यहाँ पे इसको काटेंगे तो एक आएगा, ठीक है। इसको भी यहाँ पे अगर करेंगे तो ये कॉस थीटा हो जाएगा, ये भी आपका कट गया यहाँ से, ये भी आपका यहाँ से कट गया। अब यहाँ पे क्या करेंगे, देखिए ये भी आपका यहाँ से कट गया तो ये भी आपका एक हो गया इधर मान, और इधर आपका मान एक हो गया, ठीक है। ये दोनों को जोड़िए, एक एक जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा दो। राइट आंसर यहाँ से क्या होगा, बी आपका करेक्ट हो जाएगा। और बेसिक मैथ है दोस्तों, आप लोग बनाने का कोशिश करेंगे और इसी टाइप का मैथ आपको एग्जाम में पूछा जाएगा, ध्यान रखना इस चीज़ को। और यहाँ पे भी स्कोर करेंगे तभी जाके सत्तर प्लस स्कोर बढ़ेगा, ठीक है, और रिजल्ट भी होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे करें कि वह सबसे बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात करें जो उनचास, एक सौ सैंतालीस और तीन सौ बाईस को विभाजित करने पर प्रत्येक स्थिति में समान शेषफल बचे। तो इस टाइप के सवाल को ध्यान में रखना है, ठीक है, ध्यान में रखना है इसलिए कि पूछा गया क्वेश्चन है ये। देखिए यहाँ पे क्या करेंगे तो एक सौ सैंतालीस में से उनचास को घटा लीजिए, एक सौ सैंतालीस में से अगर उनचास को घटाएंगे तो कितना आएगा, ये आपको आएगा अंठानवे, कितना आएगा अंठानवे आएगा, ठीक है। एक सौ, अब, अब क्या करेंगे तीन सौ बाईस, तीन सौ बाईस में से एक सौ सैंतालीस को घटाएंगे तो आपको आएगा कितना एक सौ पचहत्तर। फिर यहाँ पे क्या करेंगे तीन सौ बाईस आपका लास्ट में से आपको घटा लेना है कितना उनचास, ठीक है। ध्यान में रखना इस टाइप का क्वेश्चन को, ठीक है, यही विधि है बनाने का। यहाँ पे इसको घटाएंगे तो आपका दो सौ तिहत्तर, इसका दोस्तों यहाँ पे मौसवा निकाल लेंगे, इसका जो मौसवा निकालेंगे तो आपको सात आएगा, कितना आएगा सात, यानी कि सात ये आपका आएगा, ये सभी कट रहे हैं सात से। राइट आंसर से ए आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, यही आपका शेषफल होगा समान स्थिति में, ऑप्शन यहाँ से ए आपका राइट हो जाएगा।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहा है, यहाँ पे बेसिक सवाल है, यहाँ पे कह रहा है कि ए बी ए डी त्रिभुज जो है दोस्तों यहाँ पे ए बी सी त्रिभुज, ए डी त्रिभुज ए बी सी के माध्यिका है। सबसे पहले माध्यिका आप लोग समझते होंगे, जिसको इसको याद होगा अच्छे से, ये ध्यान ही होगा। देखिए यहाँ पे आपका ए बी सी आपका क्या है, त्रिभुज है, ए बी सी त्रिभुज है, ए डी, ए डी आपका ये माध्यिका है, माध्यिका है बना दिए। अब यहाँ पे कह रहे हैं कि पी त्रिभुज का दोस्तों जो है केंद्रक है, तो पी आपका ये केंद्रक है, ये आपको पी दे दिया है। ए पी का मान यहाँ पे कितना दे दिया, चौदह दे दिया है। तो आप लोग को दोस्तों एक चीज़ पता होगा क्या होता है आपका यहाँ से, माध्यिका जो होता है आपका यहाँ से क्या होता है, आ, यानी दो अनुपात एक के अनुपात में ये डिवाइड करता है त्रिभुज को दो बराबर भाग में, तो आपका ये ए पी कितना हो जाएगा, ये दो अनुपात हो जाएगा, ठीक है। और ये आपका पी डी जो है आपका एक अनुपात, यानी कि ये हो गया फार्मूला। लेकिन मान दिया आपको दो बराबर ये चौदह दे दिया है, दो बराबर जब चौदह दे देते एक बराबर आपको कितना होगा, सात ही होगा ना, तो सात सेंटीमीटर डायरेक्ट आंसर। ये पी डी का यहाँ पे लंबाई पूछ रहा है, राइट आंसर यहाँ से ए हो जाएगा। ये बेसिक मैथ है, इसको ध्यान रखना, ठीक है। दो, दो अनुपात एक में दोस्तों जो है काटती है केंद्रक में, ठीक है, ध्यान रखना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहे हैं कि एक वृत्त की दोस्तों ऐसे त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल ज्ञात करें जिसका त्रिज्या चार सेंटीमीटर और कोण दिया है तीस सेंटीमीटर। तो त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल दोस्तों क्या होता है, तो पाई आर स्क्वायर थीटा बट्टे आपका तीन सौ साठ, ठीक है। यहाँ पे आप मान रखिए बाईस बट्टे सात हो गया, गुना आपका जो चार गुना आपका चार आर दिया है, गुना आपका जो थीटा का मान तीस दिया है, तीस बट्टे आप करेंगे कितना, तीन सौ साठ। इसको काटेंगे राइट आंसर आपको निकल जाएगा, ठीक है। आप लोग काट के बनाएंगे, इसका राइट आंसर सी यहाँ से निकल जाएगा चार पॉइंट एक सौ छियासी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहे हैं, यहाँ पे करें कि एक राशि पर प्राप्त किया गया साधारण ब्याज करें कि राशि का इतना है। राशि देखिए इस टाइप का सवाल है दोस्तों, तो ऐसा चर मानना, ऐसा चर मानना कि ऊपर में आपको जो एक डिजिट में आंसर है, भिन्न में नहीं आए, ठीक है। देखिए मान लेते हैं राशि दोस्तों आपको P मान लेते हैं, अगर हम लोग 360 है, कितना है 360 है, तो यहाँ पर आपको जब ब्याज कितना निकल जाएगा, ब्याज आपको निकालेंगे तो 360 का जो है आपका कितना है पच्चीस बटे ये छत्तीस है, छत्तीस है। अब देखिए इसको काटेंगे तो आपका दस मत यानी कि अढ़ाई सौ, अढ़ाई सौ आपको क्या निकला, ब्याज निकला, ठीक है। अब यहाँ पे कह दिया है कि जो आपका है दोस्तों वर्षों की संख्या, ठीक है, और दर की संख्या दोनों बराबर है, दोनों आपका क्या है बराबर है। तो यहाँ पे कर लीजिए आप जो है टी बराबर आपको आर हो जाएगा, ठीक है, टी बराबर आर हो गया और बराबर यहाँ पे मान लेते हैं दोनों का एक्स है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या कर रहा है, यहाँ पे आप देखिए यहाँ पे टी बराबर निकाल लीजिए, टी बराबर अगर निकालेंगे दोस्तों यहाँ पे तो क्या हो जाएगा, ब्याज गुना एक सौ, तो ब्याज आपका कितना निकला ढाई सौ, ढाई सौ गुना एक सौ बट्टे आपका क्या हो जाएगा यहाँ से, बट्टे आपका मूलधन यानी कि तीन सौ साठ और गुना यहाँ से आपका क्या हो जाएगा टी आर हो जाएगा, ठीक है, आर हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए दोनों जगह पे आर एक्स मान लेंगे क्योंकि आपका इक्वल है ये और दोनों का मान यहाँ पे माने भी है हम लोग एक्स है, तो दोनों जगह पे एक्स मान लेंगे। तो एक्स अगर मानेंगे, इसको अगर काटेंगे दोस्तों यहाँ पे तो ये आपका चार हो गया, इधर आपका यहाँ से पच्चीस चौके सौ कट जाएगा, ये जीरो जीरो आपका कट गया, ठीक है।
पच्चीस पच्चीस छः सौ पच्चीस, छः सौ पच्चीस बटे आपका यहाँ से नौ मरतबे कटेगा, नौ सौ छत्तीस, नौ हो गया। तो दो सौ आपका जो है पच्चीस पच्चीस छः सौ पच्चीस बटे आपको कितना निकल जाएगा, तो नौ निकल जाएगा। ये रूट में आपका चला जाएगा क्योंकि ये एक्स स्क्वायर हो गया, आप लोग बनाएंगे कॉपी पे, ठीक है। तो यहाँ पे एक्स बराबर आपको कितना निकलेगा, तो छः बट पच्चीस बटे आपका तीन निकल जाएगा। आप काटेंगे तो कितना आएगा, आठ पॉइंट तीन तीन, ठीक है। राइट आंसर आपका यही हो जाएगा। ऑप्शन से क्या होगा, सी आपका करेक्ट हो जाएगा। और कॉपी पे बनाने के दोस्तों प्रयास करेंगे, ठीक है, इंपॉर्टेंट रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहे हैं, नो इंप्रूवमेंट आपको रिक्वायर्ड करना है, ठीक है। We were took on the यहाँ पे जो है विनयार्ड फॉर ए टॉर, तो यहाँ पे राइट आंसर आपका जो इक्यासी का हो जाएगा, क्या होगा, ये ई हो जाएगा, टेकन टू हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे देखेंगे, यहाँ पे पूछ रहा है एंटोनम। एंटोनम मतलब क्या होता है, उल्टा होता है, ठीक है। यहाँ पे आपका पूछ रहा है बेटरमेंट, बेटरमेंट का यहाँ पे क्या हो जाएगा, तो याद रखना ये डिटर्मिनेशन, डिटरिएशन हो जाएगा, ठीक है, डिटरिएशन। ऑप्शन यहाँ से क्या होगा, बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहे हैं, नो इंप्रूवमेंट आपको फिर से दोस्तों दिया है। देखिए यहाँ पे कह रहा है कि alter although he got the message he rushed home, तो यहाँ पे तिरासी का जो राइट आंसर होगा ये बी हो जाएगा, ठीक है, एज सुन एज। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे देखेंगे क्या पूछ रहा है। यहाँ पे select the option that can दिया है, फिर से आपको दिया है बदलने के लिए, ग्रुप ऑफ सेंटेंस के लिए, ग्रुप ऑफ वर्ड्स के लिए यहाँ पे देना है, ठीक है। यानी कि पूरा ग्रुप का जो वर्ड है इसके लिए एक वर्ड में आंसर देना है। A type of substance for material that burns very quickly, तो यहाँ पे जो राइट आंसर आपका होगा ये डी हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे राइट आंसर आपका यहाँ से डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे दिया है आपको, फिर से आपको वही दिया है, आंसर बताना है, ए प्लान और route to be followed on a journey, तो यहाँ पे जो राइट आंसर आपका ए हो जाएगा, क्या होगा ये ए यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहा है, यहाँ पे ग्रामेटिकल एरर आपको बताना है कि इसमें है। If I will meet my friend today I shall give him this book, तो इसका जो राइट आंसर आपका ए होगा, ठीक है, इफ आई विल मीट. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे देखेंगे क्या पूछा है, सेलेक्ट द एंटोनम, मतलब उल्टा आपको बताना है। यहाँ पे देखेंगे क्या होगा, तो सतासी का जो राइट आंसर आपको दोस्तों निकल जाएगा ये डी निकल जाएगा, ठीक है। ऑप्शन यहाँ से क्या होगा, इसका जो आपको निकलेगा डी निकल जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे इनकरेक्ट स्पेल्ड यहाँ पे चुनना है, इनकरेक्ट यहाँ पे ए हो जाएगा, बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहा है, यहाँ पे दिया है फिर से आपको एरर बताने के लिए, ठीक है। I could not went for my sister's wedding in Rajasthan as I had my final exam at the at that time, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर होगा आपका बी निकल जाएगा, ठीक है, एट द टाइम. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे देखेंगे क्या पूछ रहा है, यहाँ पे फिर से आपको ग्रामेटिकली एरर चुनना है। देखिए the natural the nature channel gives a lots of interesting information in wild world life, ठीक है, वाइल्ड लाइफ। तो यहाँ पे जो राइट आंसर आपका होगा ये क्या होगा, ई हो जाएगा, ठीक है, गिव्स ए लॉट्स ऑफ।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में देखेंगे क्या पूछ रहे हैं। यहाँ पे कह रहे हैं कि स्पर्श, यहाँ पे स्पर्श का विलोम क्या होगा? तो स्पर्श का दोस्तों विलोम जो होगा क्या होगा, ये अस्पर्श हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन यहाँ से डी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है यहाँ पे कह रहा है कि दर्शिका का प्रत्यय, दर्शिका शब्द में प्रत्यय क्या है? याद रखना दोस्तों हिंदी में 90% स्कोर करना है किसी भी तरह, ठीक है। इसीलिए आपको डेली हिंदी भी करवा रहे हैं दो बजे लाइव में, ठीक है। तो जरूर आप लोग जो है अंत तक देखना, क्योंकि अंत में आपका हिंदी और करंट करवाते हैं, ठीक है। तो दर्शिका शब्द में प्रत्यय बताना है क्या है, तो इसका राइट आंसर यहाँ से ई का हो जाएगा। प्रत्यय दोस्तों क्या होता है, किसी भी शब्द के लास्ट में लगता है, उपसर्ग किसी भी शब्द के पहले लगता है, ठीक है। देखिए नेक्स्ट क्या पूछ रहा है, कह रहा है कि महाजोर इस, क्या यहाँ पे महाजोर इसका संधि रूप क्या है? महाजोर इसका दोस्तों संधि रूप जो है किसका है, तो महेश का। ऑप्शन यहाँ से क्या होगा, सी आपका करेक्ट हो जाएगा। संधि याद रखना तीन प्रकार के होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे देखेंगे क्या पूछ रहे हैं, कह रहे कि जिसे किसी वस्तु की यहाँ पे जो है स्पृहा न हो, स्पृहा न हो उसके लिए एक शब्द में आंसर देना है क्या होगा, तो इसका जो राइट आंसर होगा ये निस्पृह हो जाएगा। ऑप्शन यहाँ से क्या होगा, बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्या पूछ रहे हैं, कह रहे कि गुरु के समीप रहकर शिक्षा ग्रहण करने वाला डैश के लिए एक शब्द देना है। देखिए गुरु के समीप रहकर शिक्षा ग्रहण करने वाले के लिए एक शब्द अगर देंगे तो क्या देंगे, तो आपका यहाँ से हो जाएगा अंतेवासी। अंतेवासी ऑप्शन यहाँ से सी आपका राइट होगा। इंपॉर्टेंट रहेगा हिंदी, ध्यान रखना इसको। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे क्या पूछ रहा है, अन्न, यहाँ पे क्या है अन्न, और यहाँ पे एक और अन्न लिखा है, ठीक है। शब्द का यहाँ पे सही भेद बताना है। तो यहाँ पे इसका जो राइट आंसर होगा ये क्या होगा, यहाँ पे अनाज। अन्न का, इसका अन्न का मतलब क्या होता है, अनाज होता है, और इस अन्न का जो मतलब होता है दूसरा होता है। राइट आंसर क्या होगा, ई हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या पूछ रहा है, सर्प, मेढक, सिंह, घोड़ा और यहाँ पे दिया बानर, हाथी आदि समझने वाला शब्द है। तो समझने वाला शब्द क्या है, ये आपको क्लियर है, यहाँ पे हरि के नाम से समझने वाला, ठीक है। ऑप्शन यहाँ से क्या होगा, सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहे हैं, यहाँ पे कह रहा है कि अक्ष का अनेकार्थ शब्द बताइए। अक्ष का अनेकार्थी बताना है क्या होगा, तो अक्ष का अनेकार्थी जो जाएगा आपका यहाँ से धूरी हो जाएगा। ऑप्शन यहाँ से क्या होगा, ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे पूछ रहा है यहाँ पे कह रहा है कि मीमांसा, यहाँ पे मीमांसा का, का यहाँ पे कह रहा है कि सही पर्यायवाची शब्द क्या है। मीमांसा का सही शब्द पर्यायवाची शब्द आपका क्या हो जाएगा, तो याद रखना यहाँ पे सी हो जाएगा, ठीक है, समालोचन। ऑप्शन यहाँ से क्या होगा, सी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या पूछ रहे हैं, यहाँ पे कह रहे हैं कि आए थे हरि भजन को ओटन लगे कपास, कहावत है, इसके लिए दोस्तों बताना इसका अर्थ क्या होगा। देखिए आए थे हरि भजन को ओटन लगे कपास, कहावत का अर्थ क्या होगा, तो इसका जो अर्थ हो जाएगा ए हो जाएगा, ठीक है, किसी कार्य के विशेष की अपेक्षा कर किसी अन्य कार्य में लग जाना। राइट आंसर क्या होगा, ए यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों ये था आपका मिशन वर्दी बैच जो आपको दे रहे हैं, इसके तहत आपका ये बाईसवां क्लास, ठीक है। अगर आप एक से लेके इक्कीस तक क्लास नहीं देखे हैं, जाके आप लोग फटाफट रिवीजन कीजिए उसका। और याद रखना खान सर का दोस्तों जो है आपको जो याद रखना है, खान सर का सीरीज चलाए थे हम लोग, ठीक है, सीरीज चलाए थे जिसमें पाँच सीरीज तक हम लोग जो है रिविजन किए थे, ठीक है, जिसमें आपको डेढ़ सौ प्लस, एक सौ पचास प्लस उसमें प्रैक्टिस सेट लगाए थे, ठीक है। और ओवरऑल यहाँ पे अभी तक में हम लोगों ने है यहाँ पे दो सौ प्लस, दो सौ प्लस बिहार पुलिस का प्रैक्टिस सेट लगा चुके हैं, ठीक है। सभी का एक अलग अलग प्लेलिस्ट आपको बना दिए हैं, ठीक है, और जो भी टॉप प्रकाशन है मार्केट में और उन सभी का भी हम लोग यहाँ पे ऑलरेडी रिविजन कर चुके हैं।
जिसका भी सत्तर प्लस स्कोर नहीं आ रहा है, दो महीना टाइम है, सभी लोग जाके फटाफट रिवीजन कीजिए और स्कोर बढ़ाना है, किसी भी तरह सत्तर प्लस स्कोर कीजिए, ठीक है। सभी लोग दो बजे वाला क्लास जरूर ज्वाइन करेंगे, ठीक है। ये वीडियो आप लोगों का कैसा लगा कमेंट जरूर करना और इस वीडियो को आप लाइक कर देना और इस चैनल पे आप नए हैं तो जरूर चैनल को भी सब्सक्राइब करना। तो चलिए सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद।